कहानी की शुरुआत होते ही हमें चार दोस्तों को दिखाया जाता है जो कि ऑडियंस में बैठे हुए थे और वे लोग वहां पर कार रेस देखने आए हुए हैं। उसमें से एक लड़का जिसका नाम निक होता है और निक के फ्रेंड का नाम लॉरी होती है और उनके साथ उनके दो फ्रेंड भी आए हुए थे। और जिस जगह पे वो लोग बैठे हुए थे उस एरिया का नाम था वर्निटी। वहाँ चारों दोस्त काफी इंजॉय कर रहे होते हैं, लेकिन निक थोड़ा अपसेट होता है। उसे कुछ भी अच्छा नहीं लग रहा था। उसे ऐसा लग रहा था कि जैसे कुछ गलत होने वाला हो, क्योंकि उससे वहाँ पर बहुत निगेटिव क्लू मिल रहे थे। वह अपने आसपास बैठे हुए लोगों को देखता है, तभी वहाँ पर एक काउबॉय आकर के उनके सामने बैठ जाता है। एक अमेरिकन कपल भी आया हुआ था जिसे गार्ड कुछ कह रहा था। एक मदर भी थी जो कि अपने दो बच्चों के साथ वहाँ पर आई थी। इसके अलावा एक कार मैकेनिक भी अपनी गर्लफ्रेंड के साथ वहाँ आया हुआ था। निक को लग रहा था कि एक्सीडेंट होने वाला है जिससे वह पूरा स्टेडियम क्रैश हो जाएगा और उसकी भविष्यवाणी सच होने वाली थी। और तभी कार जिसका नंबर पैंतालीस था, जिसके साइलेंसर में एक स्क्रू ड्राइवर फंस जाता है और जैसे ही वह कार रेसिंग ट्रैक पर आती है वह स्क्रू ड्राइवर बाहर निकल करके रेस ट्रैक पर गिर जाता है, जिसकी वजह से एक कार का टायर फट जाता है और वह क्रैश हो जाता है। एक टायर उस मैकेनिक के गर्लफ्रेंड के ऊपर आकर के गिरता है जिससे वह मारी जाती है। सभी लोग घबरा जाते हैं और इधर उधर भागने लगते हैं और उस ट्रैक पर सारी कारें एक दूसरे से टकरा रही थी और उनके टुकड़े दूर दूर आकर के गिर रहे थे, जिससे उन अमेरिकन कपल की भी कट करके डेथ हो जाती है। एक कार का इंजन उन बच्चों की मदर पर आकर के गिरता है जिसकी वजह से वह भी मारी जाती है। वह मैकेनिक भाग रहा होता है और उसका बैलेंस बिगड़ता है और वह जैसे ही नीचे गिरता है उसके सर में एक वुड का टुकड़ा घुस जाता है, जिसके बाद उसकी मौत हो जाती है। उसके बाद वह काउबॉय मारा जाता है। निक के फ्रेंड्स भाग रहे होते हैं और उनके ऊपर छत गिरने से वह भी मारे जाते हैं। वहाँ पर एक बहुत बड़ा ब्लास्ट होता है जिससे लॉरी और सिक्योरिटी गार्ड मारे जाते हैं और वहीं पर निक भी मारा जाता है। और तभी निक की आंख खुलती है और यहाँ पर निक को नहीं समझ में आ रहा था कि उसने आखिर क्या देख लिया। और तभी वहाँ सेम इवेंट होने लगते हैं जो कि उसने अपने सपनों में देखा था। और तभी वहाँ पर काउबॉय आकर के बैठ जाता है और सब कुछ एग्जैक्ट वैसा ही हो रहा था जैसा उसने देखा था, यानी उसने फ्यूचर देख लिया था। और निक को पता चलता है कि अब यहाँ पर एक एक्सीडेंट होगा और कारों का क्रैश होगा और जिस कार का एक्सीडेंट होना था उसका नंबर भी पैंतालीस होता है। निक बहुत ज्यादा घबरा जाता है और वह घबराते हुए कहता है कि यहाँ पर कार का क्रैश होने वाला है। सारे लोगों को निक के बात पर गुस्सा आ जाता है और उनमें लड़ाई होने लगती है। निक और उसके फ्रेंड बाहर आ जाते हैं और उनके साथ कुछ लोग भी बाहर आ जाते हैं। इससे पहले कि वह कुछ कह पाते उसका कहा सच हो जाता है और अंदर सारी कारें आपस में टकराने लगती है और उस अमेरिकन की वाइफ अंदर ही फंस गई थी और वह अंदर जाने की कोशिश करता है, लेकिन सिक्योरिटी गार्ड उसको जाने नहीं देता क्योंकि क्रैश की वजह से पूरा स्टेडियम उसके चपेट में आ गया था। सब लोग काफी डरे और घबराए हुए होते हैं और तभी एक कार का बिल उड़ता हुआ आता है और उस मैकेनिक की गर्लफ्रेंड के सर पर गिरता है, जिससे उसकी भयानक तरीके से मौत हो जाती है और वह लोग देखते ही रह जाते हैं और यह सब क्या हो रहा है उनको कुछ भी समझ में नहीं आ रहा होता है। उस इंसिडेंट की अगली रात एक मेमोरियल रखा जाता है उन लोगों की याद में जो कि उस एक्सीडेंट में मारे जाते हैं, जहां पर निक और लॉरी भी वहां पर आ जाते हैं, जहां पर अपने और वह अमेरिकन अपनी वाइफ की डेथ के लिए उस सिक्योरिटी गार्ड को रिस्पॉन्सिबल मानता है और उसकी बातों से लग रहा था कि वह काफी गुस्से में है और वह अपनी वाइफ के डेथ का बदला जरूर लेगा। और रात को निको एक विजन दिखता है जिससे वह डर जाता है कि उसने अपने विजन में कुछ आग जैसे जलते देखा था और उसे कुछ नहीं समझ में आ रहा था कि क्या हो रहा है। दूसरी तरफ अमेरिकन काफी नशे में था और वह गार्ड के घर जाता है और वह ट्रक को ऑन ही करके उस गार्ड के घर के तरफ जाने लगता है। तभी एक बियर can truck के गियर पर गिर जाता है और उस ट्रक में से एक हुक भी नीचे गिर जाता है सड़क पर और उसका ट्रक चलने लगता है, जिसकी वजह से उसका पाँव उस हुक में फंस जाता है और वह ट्रक उसको घसीटते हुए ले जाता है और उस ट्रक का फ्यूल गिरने की वजह से उस ट्रक में आग लग जाती है और वह चिल्ला रहा था और तभी उसके चिल्लाने की आवाज सुन करके गार्ड बाहर आता है और इतने में ही वह आग इंजन तक पहुंच जाती है और वहां पर एक बहुत बड़ा ब्लास्ट होता है जिसमें वह अमेरिकन भी मारा जाता है। जब यह न्यूज निक देखता है तो यह वही इवेंट रहता है जो कि निक अपने सपनों में देखा था और जो भी उसने देखा था वह उस अमेरिकन के डेथ का ही था। तभी वह उस बारे में सोच रहा होता है कि उसे दूसरा विजन नजर आता है और उसे यह पता नहीं चल पाता है कि अगली डेथ किसकी है। उसके बाद वह लेडी सैलून में जाती है और उस लेडी के बच्चे साइन बोर्ड पर पत्थर मार रहे थे और वहाँ का गार्डनर उन्हें ऐसा करने से मना करता है और वहाँ से भगा देता है। जब वह लेडी सैलून में बैठी हुई होती है तभी वह साड़ी इवेंट होने लगती है जिससे वह मर सकती थी, लेकिन उन इंसिडेंट से तो वह बच जाती है। लेकिन लेकिन जब वह घर वापस जा रही होती है तभी एक ग्रास कटर से वही पत्थर जो कि उसके बच्चे ने वहां पर फेंका था वह उस ग्रास कटर से टकरा के सीधा उस लेडी की आंखों में लगता है और वह वहीं पर मारी जाती है। और उस लेडी के डेथ के बारे में पता चल जाता है कि डेथ उनके आसपास ही है और उस न्यूज़पेपर में भी वन अस्सी लिखा हुआ था और वह उसके बारे में research करते हैं और तब उन्हें एक सौ अस्सी की तबाही के साथ साथ डेथ के पूरे कॉन्सेप्ट के बारे में पता चलता है कि वह कैसे काम करती है। और वहीं पर उन्हें डेथ के बारे में इंफॉर्मेशन मिलती है कि अगर वह डेथ के प्रोसेस को रोक देते हैं तब वह खत्म हो जाएगी, लेकिन असल में ऐसा कुछ नहीं था। निक को एक और विजन आता है अब, लेकिन वह डेथ के बारे में तो जान चुका था और उसे यह पता नहीं था कि अगली बारी किसकी है। और यह पता लगाने के लिए वह उस स्टेडियम में जाता है जहां पर वह एक्सीडेंट हुआ था और वहां पर उस गार्ड से मिलता है। गार्ड उन्हें कैमरा फुटेज दिखाता है जिससे उसे पता चलता है कि अगली बारी उस मैकेनिक की है और वह तीनों उस मैकेनिक की शॉप पर जाते हैं और उस मैकेनिक को यह सारी बात बता देते हैं और वह मैकेनिक उनकी बातों पर बिलीव करने को तैयार नहीं होता है। तभी वह देखता है कि एक वैन उसकी तरफ बहुत तेजी से आ रही है, लेकिन किसी तरह कार रुक जाती है और अब उसे उन लोगों की बातों पर यकीन होने लगता है। लेकिन अब काफी देर भी हो गई थी। तभी अंदर से एक सिलेंडर आता है जिससे उसके टुकड़े टुकड़े हो जाते हैं। अब निक उन्हें बताता है कि अगली बारी उसकी दोनों फ्रेंड यानी हंट और जेनेट की है। निक को फिर से एक विजन आता है और उसे पता चलता है कि उन दोनों की डेथ पानी की वजह से होगी। तभी उन्हें प्लान आता है और वह सोचते हैं कि हंट के पास निक जाएगा और जेनेट को बचाने के लिए लॉरी और गार्ड जाएंगे। और दूसरी तरफ जेनेट एक कार वॉश एरिया में थी और हंट स्विमिंग पूल में आया हुआ था। जेनेट एक कार वॉश मशीन में जा रही थी, लेकिन किसी खराबी की वजह से कार बीच में ही फंस जाती है। अब सारे डोर लॉक हो जाते हैं जिसकी वजह से वह बाहर भी नहीं आ सकती थी और किसी को कॉल भी नहीं मिला सकती थी क्योंकि उसके मोबाइल में नेटवर्क ही नहीं था। और तभी उस कार का सनरूफ खोलती है, वह थोड़ा तो खुल जाता है, लेकिन तभी एक पाइप टूटने की वजह से उस कार में पानी भरने लगती है। दूसरी तरफ हंट का फेवरेट कॉइन जा करके गिर जाता है और उसे लेने के लिए हंट उस स्विमिंग पूल में चला जाता है। हंट देखता है कि स्विमिंग पूल का पानी जिस होल से निकल रहा है उसका कॉइन उसी होल में गिर गया है और हंट उस होल के प्रेशर में फंस जाता है और हंट को पानी से ही मरना था और वह पूरी तरह पानी में फंस गया था। दूसरी तरफ जेनेट किसी तरह से अपने सर को सनरूफ से बाहर निकालती है। जेनेट सोचती है कि अब वह शायद बच सकती है क्योंकि अब वह सांस भी ले रही थी। तभी कार स्लोली स्लोली चलने लगती है और जेनेट को अपनी मौत साफ नजर आ रही थी, लेकिन तभी लॉरी और गार्ड बिल्कुल ठीक टाइम पर पहुंच करके उसको बचा लेते हैं। वह अपनी कार से उसकी कार को रिवर्स करके उसकी जान बचाने में कामयाब हो जाते हैं। अब जेनेट को तो बचाने में कामयाब हो जाते हैं, लेकिन हंट तो अभी भी उस स्विमिंग पूल में फंसा होता है और निक भी वहां पर पहुंच जाता है, लेकिन वह हंट को नहीं ढूंढ पाता और हंट की बहुत बुरी तरीके से मौत हो जाती है। अब यहाँ पर तो हंट मर गया है और जेनेट बच गई है और अगली बारी उस गार्ड की थी। अब वह गार्ड इस दुनिया में बिल्कुल अकेला था, इसीलिए उसको अपने डेथ से कोई फर्क नहीं पड़ रहा था क्योंकि उसकी फैमिली मर चुकी थी और उसे भी जीने का कोई शौक नहीं था। लेकिन लॉरी और निको एक ऐसा क्लू मिल जाता है जिससे वह बच सकते हैं और उन्हीं इंस्ट्रक्शन को फॉलो करते हुए वह दोनों उस गार्ड के घर पहुंच जाते हैं। उस गार्ड के घर पहुंचते ही वह देखते हैं कि वह गार्ड खुद को फांसी पर लटकाए हुए है, लेकिन अभी तक वह जिंदा है और वह उसको बचा लेता है। वह गार्ड निक को बताता है कि वह सुबह से अपनी जान लेने की प्रैक्टिस कर रहा है, लेकिन हर बार वह नाकामयाब रहता है। वह लोग सोचते हैं कि जेनेट को बचा करके उन्हें डेथ के इस प्रोसेस को तोड़ दिया है, अब वह लोग अपनी लाइफ अच्छे से बिता सकते हैं। वह लोग डिसाइड करते हैं कि सेलिब्रेशन करने के लिए एक ट्रिप पर जाएंगे। निक सामान पैक कर रहा था और लॉरी जेनेट के साथ एक फिल्म देखने गई हुई थी। तभी निक देखता है कि टीवी पर उस काउबॉय का न्यूज चल रहा होता है, लेकिन उस काउबॉय को सेव कर लिया गया था उस एक्सीडेंट में। तभी निक समझ जाता है कि वह काउबॉय बच गया है, तो अब मरने की बारी उसी काउबॉय की है। निक जल्दी से हॉस्पिटल के लिए निकल जाता है और वह उस गार्ड को भी अपने साथ बुला लेता है। वहां पहुंचने में उन्हें काफी देर हो जाती है। तब तक डेथ ने अपना काम शुरू कर दिया था और वह उनकी नजरों के सामने ही मारा जाता है और वह कुछ भी नहीं कर पाते। अब निक और गार्ड वहां से जल्दी से निकल जाते हैं क्योंकि उन्हें लॉरी और जेनेट को बचाने जाना था। वह दोनों बातें करते हुए जा रहे थे, तभी एक एम्बुलेंस गार्ड को उड़ा करके अपने साथ ले जाता है और वह मारा जाता है। निक जल्दी से उस मॉल तक पहुंचता है और उसे कार में फिर से एक विजन नजर आता है और वह लॉरी को ढूंढने लगता है। लॉरी सिनेमा हॉल में बैठी हुई थी, लेकिन डेथ ने अपना काम शुरू कर दिया था। सिनेमा हॉल के बिल्कुल साथ वाले रूम में आग लग गई थी। निक लॉरी को ढूंढ लेता है और वह उन्हें बताता है कि मौत का यह खेल अभी तक खत्म नहीं हुआ है और बेहतर होगा कि हमें यहाँ से निकलना चाहिए। लेकिन जेनेट उनके साथ नहीं जाना चाहती और वह वहीं बैठ करके इंजॉय करती है। तभी उस फील्ड में भी ब्लास्ट होता है और वह ब्लास्ट रियल बन जाता है और बहुत बड़ा धमाका होने के कारण जेनेट वहीं पर मारी जाती है। अगली बारी लॉरी की है और वह उस मॉल में से निकलने की कोशिश करती है, लेकिन ब्लास्ट की वजह से पूरा मॉल उसकी चपेट में आ गया था। लॉरी का पैर एलिवेटर में फंस जाता है और वह निक के सामने ही मारी जाती है। और तभी निक की आंख अचानक से खुलती है और वह एक बार फिर से फ्यूचर देख लेता है और वह उस गार्ड के साथ उस हॉस्पिटल से बाहर आ रहा होता है। वह गार्ड उससे बात करते हुए चल रहा होता है। अब गार्ड के साथ क्या होने वाला है निक जानता था, लेकिन इससे पहले कि वह खुद को संभालता वह एम्बुलेंस उस गार्ड को उड़ा करके अपने साथ ले जाता है और वह गार्ड मारा जाता है। और निक मॉल में जाता है और वह सिनेमा हॉल में जाने के बजाय उस रूम में चला जाता है जहां पर आग लगी है, क्योंकि वह सब लोगों को बचाना चाहता है। वह आग बुझाने की कोशिश करता है जिससे वह जख्मी हो जाता है, लेकिन इसके बावजूद भी वह आग बुझाने में कामयाब हो जाता है। और यहाँ पर वह सोच रहा था कि उसने इतने सारे लोगों की जान बचा ली। इसके बाद हम लोग दो हफ्ते के बाद का सीन देखते हैं। वहाँ पर हमें एक बस दिखाई जाती है जहाँ पर एक सौ अस्सी लिखा हुआ था। वह लोग एक कैफे में बैठे हुए थे और उस कैफे का नाम था Death by caffeine. और वहां पर निक को बहुत सारे निगेटिव क्लू मिलते हैं जिन्हें देख करके वह फिर से अपसेट हो जाता है। उन क्लूज को देख करके निक समझ जाता है कि उसने कुछ भी चेंज नहीं किया है और ना ही उसने सारे लोगों की जान बचाई, बल्कि वहां पर ब्लास्ट होना ही नहीं था। यहाँ पर डेथ ने उसके साथ एक प्रैंक खेल दिया था, क्योंकि डेथ उनके अकॉर्डिंग नहीं चल रही थी बल्कि वे लोग डेथ के अकॉर्डिंग चल रहे थे। और वह यह सोचने पर मजबूर हो जाते हैं कि अगर वह इस कैफे में बैठे हुए हैं तो यह भी एक डेथ का प्लान हो सकता है। और तभी निक कुछ बोल ही रहा होता है कि एक ट्रक आकर के उन तीनों को कुचल देती है और उनके डेथ के साथ यह कहानी यहीं पर खत्म हो जाती है।